ओके फोकस फोकस ओके अब जाकर फाइनली फोकस हुआ है। काफ़ी टाइम से परेशान हूँ कैमरे को लेकर, पता नहीं क्यों फोकस ही नहीं कर रहा था। वैसे दोस्त मेरे हाथ में जो आप ये फ़ोन देख रहे हो ये है moto G sixty four five G और पिछले सात दिनों से इस फ़ोन को मैं यूज़ कर रहा हूँ एक प्राइमरी डिवाइस की तरह। अगर आप सोच रहे हो इस फ़ोन को बाय करने के लिए, आज की इस वीडियो में अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ कि वाकई में ये फ़ोन कैसा है। अब सात दिन से फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ तो एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। सब कुछ बताऊंगा कि ये फ़ोन आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, प्राइस के अकॉर्डिंग ये स्मार्टफोन कैसा है। बस आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक कर सकते हो। तो सबसे पहले आपके साथ शेयर करता हूँ कैमरा क्वालिटी के बारे में। पिछले सात दिनों के बीच में इस फ़ोन से जो भी हमने फ़ोटो क्लिक किया है, सबसे पहले आप बैक कैमरे के फ़ोटो सैंपल देखिए, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के फ़ोटो आ रहे हैं बैक कैमरे से। लाइटिंग एचडीआर को बहुत प्रॉपर तरीके से बैलेंस कर रहा है। बट बैक कैमरे से हमने जो भी फोटो क्लिक किया है, एक चीज़ नोटिस करोगे ना कि बैक कैमरा थोड़ा सा कलर को बूस्ट कर दे रहा है, फोटो को थोड़ा इन्हेंस कर दे रहा है। बाकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, जूम करने के बाद ज़्यादा पिक्सल नहीं फट रहे, डिटेलिंग बहुत ज़्यादा बेटर है। इसी के साथ हमने कुछ सेल्फी भी क्लिक करके देखा, सेल्फी भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी के आ रहे हैं, लाइटिंग एचडीआर को बहुत प्रॉपर तरीके से बैलेंस कर रहा है, सेल्फी के अंदर भी काफ़ी बेटर डिटेल है। लेकिन इन सात दिनों में मैंने फ़ोन के कैमरे में एक प्रॉब्लम नोटिस किया, जैसे पोर्ट्रेट मोड में कोई छोटा सब्जेक्ट है, कोई बारीक सब्जेक्ट है, पोर्ट्रेट मोड में फ़ोटो क्लिक कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर ये बैकग्राउंड को अच्छी तरीके से ब्लर नहीं कर पा रहा है, इवन बॉर्डर को भी ब्लर कर दे रहा है। लेकिन यहीं पर सेम उल्टा होता है, जैसे कोई बड़ा सब्जेक्ट है उसका पोर्ट्रेट मोड में फोटो क्लिक कर रहे हैं तो काफ़ी अच्छी तरीके से बैकग्राउंड को भी ब्लर कर रहा है, इवन बॉर्डर को भी काफ़ी एक्यूरेट तरीके से ब्लर कर रहा है। और यहाँ पर कैमरे में नाइट मोड का अलग से ऑप्शन ऐड किया गया है। जो भी फोटो हमने इस फोन से नाइट के अंदर क्लिक किया है, चाहे बैक कैमरा हो चाहे फ्रंट कैमरा हो, यहाँ पर देखोगे ना काफ़ी अच्छी डिटेलिंग है, लाइटिंग को काफ़ी अच्छी तरीके से बैलेंस कर रहा है। नाइट के अंदर जो भी फोटो रिजल्ट आ रहे हैं प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है। और यहीं पर वीडियो सेक्शन में बैक कैमरा और फ्रंट कैमरा दोनों में ही ten eighty P thirty F P S का सपोर्ट दिया गया है। फ़ोन के बैक कैमरे में ओ I S का सपोर्ट है।
ये है बैक कैमरे का वीडियो सैंपल। टेन एटी पी के हिसाब से वीडियो क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है और बैक कैमरे में ओ I S का सपोर्ट दिया गया है, तो थोड़ा बहुत चलते हुए वीडियो रिकॉर्ड करोगे, वीडियो को बहुत अच्छी तरीके से स्टेबलाइज कर रहा है। देखोगे अभी भी शेकनेस आपको बिल्कुल दिखाई नहीं देगा।
और ये रहा फ्रंट कैमरे का वीडियो सैंपल। टेन एटी पी के हिसाब से वीडियो क्वालिटी तो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है। और गर्मियों का सीज़न आ गया है, धूप बहुत ज़्यादा कड़क है, ज़्यादा धूप लग रहा है। वैसे फ्रंट कैमरे में भी ई I S का सपोर्ट है, यहाँ पर बैक कैमरे में ओ I S और फ्रंट कैमरे में ई I S का सपोर्ट मिल रहा है। तो पंद्रह हज़ार रुपये के रेंज में दोनों स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, बट moto ने दिया है, उसके लिए एक लाइक तो बनता है।
और ये फ़ोन इंडिया में दो वेरिएंट में लॉन्च हुआ है, आठ एक सौ अट्ठाईस, बारह दो सौ छप्पन जी बी। आठ एक सौ अट्ठाईस का जो प्राइस है वो है पंद्रह हज़ार रुपये। और इस फ़ोन के तीन कलर अवेलेबल है। ये जो मेरे हाथ में फ़ोन है ये है मिंट ग्रीन कलर में। वैसे फ़ोन का डिज़ाइन एंड लुक देखने में बहुत ज़्यादा प्रीमियम है, फ़ोन को काफ़ी अच्छी तरीके से डिज़ाइन किया गया है। फ़ोन का जो फर्स्ट हैंड फील है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। बाकी बैक साइड में बैक पैनल यहाँ पर प्लास्टिक का दिया गया है, इस वजह से ना फिंगरप्रिंट के निशान बैक पैनल पे बिल्कुल नहीं आते।
फ़ोन साइड से देखोगे तो थोड़ा सा मोटा है। यहीं पर साइड पोजीशन पे फिंगरप्रिंट सेंसर। एक चीज़ है कि फिंगरप्रिंट सेंसर और जो वॉल्यूम अप डाउन का बटन है ना, वो बहुत ऊपर की तरफ शिफ्ट कर दिया गया है, तो थोड़ा हाथ पहुंचने में प्रॉब्लम होता है, हाथ को थोड़ा आपको ऊपर की तरफ ले जाके टच करना पड़ेगा। बाकी मैंने एक चीज़ नोटिस किया कि फिंगरप्रिंट सेंसर थोड़ा सा स्लो है फ़ोन का। जैसे फिंगर टच कर रहा हूँ, देखोगे एक सेकंड का टाइम ले रहा है, उसके बाद ओपन हो रहा है। और एक अच्छी बात और है कि नीचे की तरफ three point five M jack add किया गया है, साथ में यहाँ पर टाइप सी का पॉइंट, और फ़ोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर है डॉल्बी एटमॉस के साथ में। फ़ोन का जो साउंड क्वालिटी और लाउडनेस है ना, बहुत ज़्यादा परफेक्ट है।
कर्नाटक से लेकर बंगाल तक का। तो बंगाल हम लोग सिलीगुड़ी जा रहे हैं।
तो मैं कहती हूँ ये किन्नर महा क्या ये रियल वीडियो है भाई?
लेकिन हो सकता है एक चीज़ थोड़ा सा आपको ख़राब लगे, फ़ोन के अंदर छः हज़ार एम एच की battery दी गई है। battery की बात नहीं कर रहा हूँ, छः हज़ार एम एच की battery होने की वजह से ना फ़ोन का वेट थोड़ा सा बढ़ जाता है। फ़ोन हाथ में कैरी करने के बाद भारी भारी फील होता है। तो आप फ़ोन को लॉन्ग टाइम यूज़ करोगे ना, आपको ये चीज़ इरिटेट करते रहेगा कि हाँ कोई भारी चीज़ आपने हाथों के अंदर कैरी करके रखा है। वैसे छः हज़ार एम एच की battery के साथ में थर्टी थ्री वॉट का फास्ट चार्जर दिया गया है। एक बार सिंगल चार्ज करने के बाद ना पूरे दिन का बैकअप बड़े आराम से मिल जाता है। इसी के साथ बात करें डिस्प्ले एक्सपीरियंस के बारे में, पिछले सात दिनों के अंदर एकदम सही रियलिटी में बता रहा हूँ, फ़ोन में हमने यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा वीडियो एंजॉय किया है। फ़ोन का डिस्प्ले क्वालिटी मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है, क्योंकि यहाँ पर वीडियो एंजॉय करते समय ना जो कलर एक्यूरेशन देखने को मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है। प्लस जो डिस्प्ले की क्वालिटी है वो भी प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा बेटर है, क्योंकि यहाँ पर full H D plus I P S L C D type की डिस्प्ले दी गई है, साथ में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, तो कोई एप्लीकेशन यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं काफ़ी ज़्यादा स्मूथनेस फील होता है। साथ में फाइव हंड्रेड निट्स का ब्राइटनेस दिया गया है। अब इंडोर के अंदर मुझे ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा ओके लगा, लेकिन यहाँ पर जब मैं बाहर आउटडोर में गया फ़ोन को यूज़ करने, तो यहाँ पर मैंने एक चीज़ पर्सनली फील किया कि ब्राइटनेस थोड़ा सा और ज़्यादा हो सकता था, अराउंड 800 निट्स के आसपास, तब काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट होता। बाकी जो साइड में बेजल्स है वो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है। नीचे की तरफ चिन थोड़ा सा मोटा दे दिया गया है। और आपको पता होगा जब ये फ़ोन लॉन्च हो रहा था तो moto ने यहाँ पर एक चीज़ क्लेम किया है कि इस फ़ोन के अंदर वर्ल्ड का फर्स्ट मीडियाटेक डायमेंसिटी 7025 प्रोसेसर को इनबिल्ड किया गया है, जो कि एक सिक्स एन एम बेस्ड प्रोसेसर है। मैंने इस फ़ोन को अपने हिसाब से यूज़ करके देखा, एक अच्छी खासी हमने मल्टीटास्किंग करके देखा, यहाँ पर एक अच्छा खासा गेमिंग किया। मुझे फ़ोन के performance में ना कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। फ़ोन के अंदर performance काफ़ी अच्छा है, नॉर्मल यूज़ के लिए भी काफ़ी परफेक्ट है। और अगर आप थोड़ा हार्ड गेमिंग करते हो, अराउंड एक दो घंटा कंटिन्यू गेमिंग करते हो, तो भी ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है, ना ही ज़्यादा लैग करता है, ना ही ज़्यादा हीट होता है। बाकी अभी तक मुझे नेटवर्क को लेकर कोई इशू देखने को नहीं मिला है फ़ोन के अंदर। फोर्टीन फाइव जी के बैंड दिए गए हैं, यहाँ पर five G plus plus network को ये सपोर्ट करता है और काफ़ी अच्छी खासी स्पीड मिल जाती है दो सौ एम बी, तीन सौ एम बी पर सेकेंड की।
एक चीज़ थोड़ा सा ख़राब लगा कि इसके अंदर कॉल रिकॉर्डिंग करते समय ना अनाउंसमेंट होता है और ये फ़ोन एंड्रॉयड 14 के अपडेट पे चल रहा है। बाकी यहीं पे जो फ़ोन का यूआई और एनिमेशन है वो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है, बिल्कुल क्लीन यूआई है, ज़्यादा ब्लॉटवेयर नहीं दिए गए हैं। ये चीज़ मोटो का मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है कि मोटो अपने यूआई को बहुत ज़्यादा क्लीन रखता है। फालतू के जो ऐप्स आते हैं ना, जो भर भर के मिलने लगे हैं, इन ऐप से मोटो काफ़ी ज़्यादा दूर ही रहता है। सो फाइनली दोस्त, यही थी एक छोटी सी वीडियो इस स्मार्टफोन के एक्सपीरियंस के ऊपर। मैंने जो कुछ नोटिस किया पिछले सात दिनों के अंदर, इस वीडियो के अंदर मैंने शेयर कर दिया है। अगर आप लोग थोड़ा कंफ्यूज हो इस फ़ोन को बाय करने के लिए, डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, मैं आपको बता रहा हूँ प्राइस के अकॉर्डिंग फ़ोन काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट है। पैसा इन्वेस्ट करने के बाद इस फ़ोन के ऊपर आपको पछताना नहीं पड़ेगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आए। पसंद आए दोस्त प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, प्लीज़ कर देना, इतना ज़्यादा मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए।